हेलो अव्रिवन कैसे हैं आप सब लोग उमीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि अगर आपके घर की जो बेड़ है बेड़ शीड है वो बार-बार स्रिंग हो जाती है बार-बार खिसर जाती है बच्चे है उचलते हैं तो आपकी बेड़ शीड खराब हो जाती है तो उसको हम कैसे ऐसे बच्चाएं कि वो 24 घंटे दक हटे ही ना मतलब वो आपका सारा दिन बिची रहे as it is रहे बिल्कुल भी वो चेंज ना हो सिकुडे ना हटे ना अगर आप इस टीस से परेशान है तो यह वीडियो सिर्फ आपके लिए है फुल वीडियो वाच करिएगा और अच्छा लगे तो इसको शेयर जरूर करिएगा चलिए दिखाती हूं मैं आपको कि जरीके से आप अपने बेड़ शीट को बिचा सकते हैं तो चलिए स्टार करते हैं तो यहां मैं चादर बिचाने से पहले आपको एक किसक जाती है खुल जाती है तो सबसे पहले आप एक बात है कि आप कॉटन की चादर यूज रूस करेंframes दूसरी बात है कि आप मोटी चादर यूज करें मेरे यह चादर जो ह्या है क्योंकि यह कोटन की है कुछ लोग होते हैं जो गद्दे के नीचे एक और बेड़ शीट उसके बाद चादर बिछाते हैं जिससे की चादर ना खिसके देखिए मैं आपके सामने दिखा रही हूँ मैंने सिर्फ एक सिंगल यही चादर लिया है बहुत इजी है कुछ भी नहीं करना है सबसे पहले चारो तरफ फैला लीजे आप अपनी चादर को और चादर फैलाने के बाद आपको कुछ इस तरह से अपना ये नॉट लेनी है मतलब साइड का कॉर्णर लेना है और इसमें एक ऐसे करके नॉट बांदेनी है ट्रेस मी गाईज इस तरह से अकर आप चादर बिछाते हैं होटलों पर भी बिछाया जाता है बेडिंग तो बहुत अच्छे तरीका है ये बहुत लोगों को आता भी होगा लेकिन कुछ लोग हैं जो इसको इकनोर कर देते हैं360 करते हैं इस तरह के मैफटर को तो आप जरूर इस तरह को method को follow करिए और इसके बाद बस आपको अपने com से इस तरह से चारू तरफ खोज देना है जिससे कि जो बची हुई चादर है वो बाहर ना आए और ये देखिए हमारा bed जो है बिलकुल तैयार है अराम से आप इस पर उचलिए कूदिए खेलिए कुछ भी problem नहीं होने वाली है तो वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर इसको like कर दीजेगा और बस ये देखिए मैं आपको इसका final look दिखा रही हूँ कितना interesting और easy तरीका और आप daily bed sheet बिचाते हैं लेकिन बस थोड़ा सापको और उसको modify करके बिचाना है और आपकी बैच्छी जो है वो बिल्कुल भी टस्से मस किलेगी नहीं तो I hope आपको मेरा ये वीडियो बहुत ज्यादा helpful लगा होगा helpful है तो इसको share जरूर करिएगा और चैनल पर पहली बनाएं तो जरूर सब्सक्राइब कीजेगा चलिए मिलती हूँ अपने नेक्स वीजो के साथ तब तक के लिए टेक कियर बाई बाई